गुरुदेव और माँ गायत्री के चरणों में कोटि कोटि नमन करते हुए, गुरुदेव को साक्षी मानते हुए आज हम जानते हैं कि जो परिणाम हमको गायत्री साधना करने से प्राप्त होते हैं, वो क्या विज्ञान सम्मत होते हैं? क्या उसके पीछे पीछे कुछ वैज्ञानिक कारण भी हैं? गायत्री की सिद्धि और शक्ति। इस पुस्तक में गुरुदेव ने गायत्री की शक्ति के बारे में विस्तृत रूप से लेख लिखा हुआ है। गायत्री उपासना का भावात्मक एवं वैज्ञानिक दोनों ही दृष्टियों से बड़ा महत्व है। भावना की दृष्टि से यदि विचार किया जाए तो मानव जीवन के चरित्र उत्कर्ष का बीज मंत्र उसे कहा जा सकता है। सामान्यतः मनुष्य सबसे अधिक उपेक्षा उसकी सद्बुद्धि की करता है। जिस औज़ार से उसे निर्माण कार्य करना है, उसे ही टूटा फूटा भौतरा और अनपढ़ रखता है। इस भूल के फलस्वरूप ही उसे जीवन लक्ष्य से वंचित रह जाना पड़ता है। Gayatri mantra में ईश्वर से यही मांगा गया है कि हमें आपने मानव शरीर देकर असीम अनुकंपा की है। अब मानव बुद्धि देकर हमें उपकृत और कर दीजिए ताकि हम सच्चे अर्थों में मनुष्य कहला सके और मानव जीवन को सार्थक बनाते हुए उसमें निहित जीवन में आनंद का लाभ उठा सकें। गायत्री के 24 अक्षरों में परमात्मा के सवितुः वरेण्यम, भर्ग और देवगुणों का चिंतन करते हुए उन्हें अपने जीवन में धारण करने की आस्था बनाते हुए ये संकल्प किया गया है कि परमात्मा के अनुग्रह एवं वरदान की एकमात्र विभूति सद्बुद्धि को भी हम प्राप्त करते रहेंगे। अपने जीवन को उसी सांचे में ढालेंगे जिसमें कि सद्बुद्धि संपन्न महामानव ढलते चले आए हैं। उसी संकल्प को बार बार पूरी निष्ठा और भावना पूर्वक दोहराने का नाम गायत्री जप है। जप का सच्चा स्वरूप समझते हुए जो उस उपासना को करते हैं, वे उसका अनिर्वचनीय लाभ भी प्राप्त कर लेते हैं। वे इस अमृत को पाकर अमर बन जाते हैं और इस मृत्यु लोक में रहते हुए भी दिव्य लोक में निवास करने का स्वर्गीय आनंद पग पग पर अनुभव करते रहते हैं। वैज्ञानिक दृष्टि से गायत्री उपासना के अगणित भौतिक लाभ भी हैं। कष्टों और आपत्तियों में पड़े हुए, विपत्तियों में फंसे हुए, अभाव और दारिद्र्य से पीड़ित असफलता की कोठरी में विक्षुब्ध व्यक्ति यदि इस महामंत्र का आश्रय लेते हैं तो उन्हें आशा की किरणें दृष्टिगोचर होने लगती हैं, जिन्हें अपना भविष्य अंधकार में दिख रहा है था और आपत्तियों के कुचक्र में पीसे जाने का भय सता रहा था, उन्हें इस उपासना से नया प्रकाश मिला है। आभावग्रस्त व्यक्ति दारिद्र्य से और रुग्ण मनुष्य पीड़ाओं से छुटकारा प्राप्त करते देखे गए हैं।
कामनाओं की जलती हुई आग तृप्ति और शांति में परिणित होती देखी गई है। इस अवलंबन का सहारा लेकर घिरे हुए लोग ऊपर उठते हैं। इस प्रकार के प्रतिफल किसी जादू से नहीं, वरन एक वैज्ञानिक पद्धति से उपलब्ध होते हैं। गायत्री उपासना मनुष्य के विचारों और कार्यों में एक नया मोड़, एक नया परिवर्तन प्रस्तुत करती है, जिसका अंतर जगत बदले तो उसके बाह्य जीवन में परिवर्तन प्रस्तुत होना ही चाहिए। होता भी है, इसे ही लोग गायत्री माता का अनुग्रह एवं वरदान भी मानते हैं। अनेक व्यक्तियों को गायत्री उपासना के फलस्वरूप अनेक प्रकार के कष्टों से छुटकारा पाते और अनेक सुविधाएँ उपलब्ध करते हुए देखकर हमें भी अनुमान लगाना चाहिए कि उस साधन पद्धति में ऐसे वैज्ञानिक तथ्यों का समावेश है, जिनके कारण साधक की अंतःभूमि में आवश्यक हेरफेर उपस्थित होते हैं और वह असफलता एवं शोक संतापों पर विजय प्राप्त करते हुए तेज़ी से समुन्नत, समर्थ एवं सफल जीवन की ओर अग्रसर होता है। गायत्री उपासना से साधकों की सामयिक कठिनाइयों का निवारण होने के समाचार आए दिन मिलते रहते हैं। इसी प्रकार प्रगति पथ पर आगे बढ़ने की सुविधा संवर्धन की ऐसी घटनाएँ भी सामने आती रहती हैं, जिनसे प्रतीत होता है कि किसी अदृश्य सहायता के सहारे साधक को ऐसे लाभ प्राप्त होते हैं, जिनकी प्रस्तुत परिस्थितियों में केवल कल्पना भर की जा सकती थी। कष्ट निवारण और सुविधा संवर्धन की अनेक अनेक घटनाओं को गायत्री उपासना का सत्परिणाम कहा जा सकता है। ये घटनाएँ किंवदंतियाँ नहीं हैं और न अतिशयोक्तियाँ हैं। जो सामने है, उसमें शंका करने की गुंजाइश नहीं रह जाती। आए दिन उपलब्ध होते रहने वाली सूचनाओं की जाँच पड़ताल करके ये सहज ही जाना जा सकता है कि उन घटनाओं में कुछ अलौकिकता है या ये सब ऐसे ही अनायास संयोगवश घटित हुआ समझा जा सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि अनायास ही कोई संकट टल गए हों और संयोगवश ही किन्हीं को कोई बड़ी उपलब्धियाँ मिल गई हों। ये भी संभव है कि उन उपलब्धियों का श्रेय मनुष्य भावुक लोगों ने गायत्री उपासना को दे दिया हो। कुछ ऐसे भी प्रसंग हो सकते हैं, पर अधिकांश के बारे में ऐसा नहीं कहा जा सकता कि वे संयोगवश हुए। इस संसार में संयोगवश कुछ भी नहीं होता, जिन्हें हम आकस्मिक या अनायास कहते हैं, वे सब भी प्रकृति के नियम नियम अनुसार ही होते हैं। अंतर इतना ही रहता है कि जिन क्रियाओं की प्रतिक्रिया का अपनी स्वल्प बुद्धि को ज्ञान है, उन्हें स्वाभाविक कहा जाता है और जो अपने अपरिचित प्रकृति के नियमों के अनुसार होता है, वो आश्चर्यजनक प्रतीत होता है। गायत्री उपासना के द्वारा मिलने वाले सत्परिणाम भी लगते आश्चर्यजनक और अप्रत्याशित हैं, पर वस्तुतः वैसी कोई बात नहीं है। जो घटना घटित होती है, वह तथ्यों पर आधारित रहती है। उपासना की प्रतिक्रिया भी इसी कसौटी पर भली प्रकार परखी जा सकती है। उपासना का विज्ञान गंभीरता पूर्वक समझने का प्रयत्न किया जाए तो इसका प्रभाव साधक की अपनी मनोभूमि में सात्विकता की मात्रा का संवर्धन होता है। इसे एक ऐसी आकर्षण शक्ति कह सकते हैं जो अंतरंग के रोम रोम में प्रसुप्त पड़ी हुई है। दिव्य क्षमताओं को जगाती, झकझोरती है। वे उगती हैं, बढ़ती हैं तो सहज ही उनका प्रभाव व्यक्तित्व के विभिन्न क्षेत्रों में उभार उत्पन्न करता है। विकसित व्यक्तित्व अपने चिंतन को सुधारता है। अनुपयुक्त दृष्टिकोण अपनाते ही अवांछनीय इच्छाएँ उत्पन्न होती हैं। संचित कुसंस्कार उनका परिपोषण करते हैं। दूषित वातावरण से दुष्ट संगति से उन्हें और अधिक बल मिलता है, जिनके कारण अनावश्यक और अहितकर कामनाएँ मना क्षेत्र पर छाई रहती हैं। इनकी पूर्ति असंभव है। समस्त संसार का वैभव मिलकर भी एक व्यक्ति की कामनाएँ पूरी नहीं कर सकता। रावण, हिरण्यकश्यपु, सहस्त्रबाहु, वृतासुर जैसे असुरों ने चरम सीमा तक वैभव संग्रह करने में सफलता प्राप्त कर ली थी तो भी उनकी असंतोष उनका जो दूर न हुआ। अन्य किसी की भी अवांछनीय मनोकामनाएँ पूरी हो सकेंगी अथवा पूरी होने पर संतोष मिल सकेगा, संभव नहीं है। जितना मिलेगा उससे दूनी चौगुनी तृष्णा इस उपलब्धि के साथ साथ ही आग में घी डालने की तरह भड़क उठेगी। इस तथ्य के रहते हुए भी गायत्री उपासकों की मनोकामनाएँ पूर्ण होती हैं। इसके दो कारण हैं। एक तो ये है कि चिंतन में उत्कृष्टता की मात्रा बढ़ने से उचित अनुचित का, आवश्यक अनावश्यक का विवेक बढ़ जाता है और अवांछनीय की आग अनायासी ठंडी हो जाती है। मतलब जो चीज़ हमारे लिए आवश्यक है वो हमको प्राप्त करने की इच्छा होती है और जो आवश्यक नहीं है उसके प्रति से हमारा मन हट जाता है। दूसरा कारण ये है कि उपयुक्त आवश्यकता की पूर्ति के लिए जिस स्तर का चिंतन, कर्तव्य और व्यक्तित्व चाहिए, वह सात्विकता की अभिवृद्धि के साथ साथ ही बढ़ने लगता है। अपनी पात्रता के अनुरूप ही कामना के स्तर में काट छाट कर ली जाती है। साथ ही प्रयासों में उपयुक्त रीति नीति का समन्वय हो जाने से सफलता सरलतापूर्वक जल्दी और अभीष्ट मात्रा में मिलने लगती है। ये सहज और स्वाभाविक प्रक्रिया ही लोगों को चमत्कार दिखती है और देवता की अनुकंपा से मिला हुआ वरदान प्रतीत होती है। देवता का वरदान भी एक नियम है, क्रम और सिद्धांत पर आधारित है। उसमें ना तो अंधेर गर्दी की गुंजाइश है और ना पक्षपात की। पूजा करने वाले को देवता निहाल करें और ना करने वालों पर लाठी लेकर बरस पड़े, ऐसा हो ही नहीं सकता। यदि ऐसा होने लगेगा तो संसार में घोर अव्यवस्था और अराजकता छा जाएगी। सफलताओं के लिए पात्रता और पुरुषार्थ की शर्त अनादिकाल से चली आ रही है। इसी कारण लोग क्षमता बढ़ाने और साधन जुटाने के लिए प्रयत्न पराक्रम करते हैं। यदि सृष्टि की सुव्यवस्था बनाए रहने वाली प्रथा उलट जाए और देवता के अनुग्रह से मनोकामनाएँ पूरी हो जाया करें तो फिर निश्चय ही संसार की क्रम व्यवस्था ही पूरी तरह से उलट जाएगी। फिर ना कोई अपनी पात्रता बढ़ाएगा और ना सफलता के लिए अभीष्ट पुरुषार्थ करने की आवश्यकता समझेगा। देवता यदि सस्ती पूजा पत्री से प्रसन्न हो जाते हैं तो इतना करने में तो किसी बालक को कुछ भी कठिनाई ना होगी। पूजा विधानों पर दृष्टिपात करने से वे स्वल्प समय, स्वल्प श्रम और स्वल्प खर्च में पूरे हो सकने वाले दिखते हैं। यदि स्थिति वैसी ही रही होती जैसी कि भ्रमग्रस्तों द्वारा समझी गई है तो फिर संसार का एक भी आदमी उस सस्ते मोल की देव कृपा को खरीदने से वंचित न रहता और तब किसी और की भी मनोकामनाएँ अपूर्ण न रहती। इसका अर्थ ये नहीं है कि देवता किसी पर अनुकंपा करते ही नहीं है। देवी अनुग्रह से अनेकों को आशाजनक लाभ मिलते हैं, पर वह सारी अनुकंपा पद्धति विशुद्ध वैज्ञानिक और तथ्यपूर्ण सिद्धांतों पर अवलंबित है। उपासना का तत्व ज्ञान यदि सही रीति नीति से समझा गया होगा और उसके उपचारों को यदि सही रीति से अपनाया गया होगा तो उसकी सुनिश्चित प्रक्रिया साधक में आत्म परिष्कार के रूप में प्रस्तुत होगी। यानी उसने यदि उपासना सही तरीके से की होगी तो ज़रूर उसका आत्म परिष्कार हुआ होगा, उसके सद्गुणों में अभिवृद्धि हुई होगी। साधन और सात्विकता एक ही तथ्य के दो नाम रूप हैं। यदि साधना सच्ची सिद्धांत के साथ चल रही होगी तो चिंतन और क्रियाकलाप में सात्विकता निश्चित रूप से छलकेगी और इस उफान का सत्परिणाम अनेकों प्रत्यक्ष आधारों के सहारे समस्याओं के समाधान और सुविधाओं के संवर्धन के रूप में सामने दिखाई देगा। मनस्थिति में अंतर आते ही परिस्थितियों में अंतर पड़ना स्पष्ट रूप से दृष्टिगोचर होगा। अंतरंग का सुधार बाहर के सुधार का परिवर्तन उत्पन्न ना करे, ऐसा हो ही नहीं सकता। स्वजनों का विरोध, असहयोग, तिरस्कार प्रायः अकारण ही नहीं बरस पड़ता। उसके मूल में कुछ अपनी भी अवांछनीयताएँ होती हैं। उनके दूर होते ही संपर्क क्षेत्र के व्यक्ति अनुकूल बनते हैं और सहयोग करते हैं। फलतः अवरोध बड़ी मात्रा में सरल हो जाते हैं। प्रगति और कुछ नहीं, प्रतिकूलताओं के घटने और अनुकूलताओं के बढ़ने का ही दूसरा नाम है। इसमें आधारभूत कारण अपना ही व्यक्तित्व होता है। उसमें तामसिकता छाई रहे तो अनेक प्रकार के विग्रह उत्पन्न होते रहेंगे और यदि सात्विकता की मात्रा बढ़ेगी तो समृद्धि और प्रगति की परिस्थितियाँ सहज ही बनती चली जाएँगी। देवताओं की शक्ति सूक्ष्म जगत में मौजूद है। ये देवता ईश्वर से पृथक और स्वतंत्र सत्ता नहीं है। उसी महासमुद्र की लहरें हैं। उन्हें महासूर्य की विभिन्न स्तर की किरणें कहा जा सकता है। वे सृष्टि व्यवस्था को संतुलित रखने का ईश्वरीय प्रयोजन पूरा करती रहती हैं। धर्म का संरक्षण और अधर्म की उन्मूल, अधर्म का उन्मूल करना उनकी गतिविधियों का केंद्र बिंदु रहता है। इसी आधार पर उनकी प्रसन्नता, अप्रसन्नता निर्भर रहती है। यही वह आधार है जिसके निमित्त से सहयोग देते हैं और विरोध करते रहते हैं। अकारण ना वे किसी पर प्रसन्न होते हैं और ना रुष्ट। पूजा से देवताओं की प्रसन्नता की संगति जुड़ी तो है, पर उसके मध्य में एक और तथ्य को विद्यमान देखना पड़ेगा। सच्ची पूजा से सात्विकता की अभिवृद्धि होना सुनिश्चित है। व्यक्तित्व में एक देवत्व का अभिवर्धन ही देव अनुग्रह के रूप में प्रकट परिणित होता है। यदि पूजा के उपचार कर्म कांड मात्र को ही देव आराधना मान लिया जाए और उतने ही भर से तरह तरह के वरदान मिलने की बात सोची जाए तो ये मान्यता शाश्वत तथ्यों के विपरीत एवं बचकानी आत्म प्रवंचना ही कही जाएगी। देवता उतने ओछे हो ही नहीं सकते कि पूजा उपचार के कर्मकांडों को भी भक्ति भावना मान ले, अंतरंग की स्थिति ना समझ सके। पात्र कुपात्र का विचार किए बिना पुजारियों पर अंधाधुंध अनुकंपा बरसाना आरंभ कर दें। यदि कोई देवता ऐसा करेगा तो उसे सृष्टि विधान, ईश्वरीय विधान, मर्यादा के प्रतिकूल काम करने वाला कहा जाएगा। ऐसी दशा में उस बेचारे को की अपनी स्थिति ही बड़ी दयनीय और उपहासपद बन जाएगी। तब उसे देवता कहलाने तक का अधिकार न रहेगा। देवताओं का अनुग्रह सीधा धन संपदा के रूप में नहीं मिलता। वे स्वयं दिव्य हैं, चेतन हैं, इसलिए उनके अनुदान भी दिव्य एवं चेतन ही हो सकते हैं। ना वे स्वयं भौतिक पदार्थों से बने हैं और ना उनके उपहार भौतिक पदार्थों या परिस्थितियों के रूप में कहीं बरसते हैं।
देवताओं के अवतरण का क्षेत्र अंतःकरण है। अंतःकरण में देवत्व की कितनी किरणें उतरी, कितनी दिव्य प्रेरणाएँ उभरी, इसी पर्यवेक्षण से यह जाना जा सकता है कि किस पर किस मात्रा में देवता प्रसन्न हो रहे हैं और साधक को उनका अनुग्रह किस परिमाण में उपलब्ध हो रहा है। पुरुषार्थ का प्रतिफल पैसे के रूप में हाथ लगता है। उस कमाई के बदले बाज़ार से इच्छित वस्तुएँ खरीदी जा सकती हैं। श्रमिक को सीधे उनकी अभीष्ट वस्तुएँ ना मिलकर वेतन के रूप में मिलती हैं। ठीक इसी प्रकार देवता अपने भक्तों को सीधे धन वैभव आदि नहीं देते, वे सत प्रेरणाएँ और सत प्रवृत्तियाँ प्रदान करते हैं। वास्तविक वैभव यही है, विभूतियाँ इन्हीं को कहते हैं। ये संपदाएँ जिनके पास होंगी, वे उस हुंडी को किसी भी दुकान पर भुना सकते हैं और किसी भी क्षेत्र की किसी भी स्तर की सफलता प्राप्त कर सकते हैं। पिता ने बच्चे को पढ़ा दिया, पढ़ाई की कीमत पर उसने अच्छा पद और वेतन प्राप्त कर लिया। यही घुमावदार तरीका देव अनुग्रह के रूप में क्रियान्वित होता है। ना तो बाप अपने सुयोग्य बेटे को उच्च पद एवं अच्छा वेतन देता है और न देवता किसी की छत पर धन वैभव बरसाते हैं। साधक को उपासना के फलस्वरूप सत प्रेरणाएँ मिलती हैं, सन्मार्ग पर चलने के संकल्प उभरते हैं। सत संकल्पों को निष्ठापूर्वक अपनाए रहना और उन्हें क्रियान्वित करने का साहस मिलना देवताओं का प्रत्यक्ष वरदान है। इतने भरपूर अनुग्रह को प्राप्त पर्याप्त भी कहा जा सकता है। सत्प्रेरणाओं का क्रियान्वयन तो मनुष्य का अपना काम है। उपासना के साथ साधना का युग्म इसी अविच्छिन्न रूप से जुड़ा हुआ माना गया है। साधक को मात्र पूजा कर लेने मात्र से ही निवृत्ति नहीं मिल जाती, वरन उपासना का प्राण कही जाने वाली जीवन साधना को भी श्रद्धा पूर्वक साधना पड़ता है। तो जो लोग इन सिद्धियों को समझेंगे कि उनका मन सत्प्रवृत्तियों से भर रहा है, वो समझिए उनकी पूजा सफल हो रही है। इसके आगे का नेक्स्ट वीडियो में सेकंड पार्ट इसका बनाऊँगी। तो अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। धन्यवाद।